साउट के सुपरस्टार विजय की फिल्म बीस्ट इस बुधवार यानी की 13 अप्रेल को सिलवर स्क्रीन्स पर धावा बोलने के लिए तैयार है। बीस्ट की रिलीज के एक दिन बाद कंणडा सुपरस्टार यश की फिल्म के जीएफ चैप्टर टू रिलीज होने जा रही है। ऐसे में विजय और यश की फिल्मों के बीच कड़ी तक्कर देखने को मिल सकती है। इसी तक्कर के दर से बॉलिवुड में फ्लॉब फिल्मों के अंबार लगाने वाले स्टार शाहित कपूर की फिल्म जर्सी की रिलीज को फिलहान एक हफते के लिए टाल दिया गया है। फिल्म की रिलीज डेट पोस्टपॉन करते हुए मेकर्स ने बयान जारी किया है। फिल्म निर्माता अमन गिल ने कहा एक टीम के रूप में हमने जर्सी में अपना खून पसीना और आंसू बहाए हैं और इसलिए हम चाहते हैं कि ये फिल्म आप सभी तक पहुँचे। जर्सी अब 22 अप्रेल को रिलीज होगी। जर्सी तेलुगू की सुपरहिट फिल्म का हिंदी रीमेक है। यहां फिल्म 36 साल के एक शक्स पर आधारित है जिसका 6 साल का बेका है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एडवांस बुकिंग के मामले में शाहिद कपूर की जर्सी साउथ के सुपरस्टार यश्की केजी एफटू से पीछे रह गई है। इस फिल्म का निर्देशन गौतम तिन्नानूरी ने किया है। फिल्म में शाहिद के अलावा म्रिनाल ठाकुर और पंकच कपूर जैसे सितारे भी नजर आएंगे।